साथियों, कर्मचारियों के लिए आई खुश खबर, महँगाई भत्ता हुआ फाइनल, सरकारी कर्मचारियों को दीपावली का तोहफा, इतनी बढ़ेगी सैलरी। इस प्रकार की पूरी और लेटेस्ट खबर के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। विशेष और बड़ी खबर भोपाल से है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान महँगाई भत्ते के लिए लगातार कर्मचारियों की धैर्य की परीक्षा ले रहे हैं। यदि केंद्र और राज्य के बीच डीए का अंतर देखें तो यह 16 प्रतिशत पर आ रहा है। यह अंतर अब जल्द ही कम होने वाला है, क्योंकि शिवराज सरकार दीपावली गिफ्ट के रूप में 14 प्रतिशत डीए देने जा रही है।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
देखने वाली बात यह है कि 16 प्रतिशत की आवश्यकता है, लेकिन 14 प्रतिशत दे रही है, ये समझ से परे है। माना तो ये जा रहा है कि 14 प्रतिशत को लेकर सहमति बन गई है, लेकिन आदेश दीपावली के कुछ समय पूर्व किए जाएँगे। यह आदेश 30 अक्टूबर को राज्य में होने वाले एक लोकसभा व तीन विधानसभा उपचुनाव के मतदान के बाद ही होंगे। फिलहाल प्रदेश में उपचुनाव का माहौल बनता जा रहा है। ऐसे में आचार संहिता के चलते सरकार महँगाई भत्ता देने को लेकर आदेश सीधे तौर पर नहीं कर सकती है। इसके लिए उसे चुनाव आयोग से मंजूरी लेना होगी। क्योंकि अब 30 अक्टूबर को होने वाले मतदान की तारीख समीप है और सरकार ऐसे समय आदेश निकाले तो वह विवादों में पड़ जाएँगे, क्योंकि चुनाव आयोग भी शिवराज सरकार से यह जानना चाहेगा कि एकाएक महँगाई भत्ता बढ़ाने को लेकर बात क्यों। शिवराज सिंह चौहान चाहे तो काफ़ी समय पहले ही डीए के आदेश निकाल सकते थे, क्योंकि केंद्र सरकार ने लगभग चार महीने पहले ही महँगाई भत्ता बढ़ाकर 28 प्रतिशत कर दिया था, लेकिन मध्य प्रदेश सरकार के कर्मचारियों को ये 12 प्रतिशत ही मिल रहा है। इसके बाद कई राज्यों, जिसमें पड़ोसी राजस्थान भी शामिल है, ने केंद्र के सरकार केंद्र सरकार के बराबर 28 प्रतिशत डीए दे दिया, लेकिन मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने इसे तवज्जो नहीं दिया। हालाँकि उपचुनाव में कमलनाथ यह मुद्दा उठा सकते हैं, क्योंकि पिछले साल मार्च में कमलनाथ जब मुख्यमंत्री थे तब उन्होंने पाँच प्रतिशत डीए बढ़ाने की घोषणा कर दी थी, लेकिन इस दौरान उनकी सरकार चली गई। शिवराज सिंह चौहान ने सीएम बनने के बाद कमलनाथ की इस पाँच प्रतिशत डीए देने की घोषणा को दरकिनार कर दिया था और राज्य के कर्मचारियों को बारह प्रतिशत डीए पर भी अभी तक रखे रखा है। वैसे अब कर्मचारियों के सब्र का बाँध टूटने की बात कही जा रही है और संभव है तीन विधानसभा और एक लो, एक लोकसभा उपचुनाव में कर्मचारियों का गुस्सा भाजपा को झेलना पड़ जाए। ऐसे में गाज शिवराज सिंह चौहान पर ही गिरना है, जिन्होंने राज्य के कर्मचारियों को अन्य राज्यों के मुकाबले में पीछे रखा है। खैर, अब समाचार यह भी आ रहा है कि शिवराज सिंह चौहान चौदह प्रतिशत डीए देने को तैयार हो गए हैं और उन्होंने यह आदेश उपचुनाव के मतदान के बाद निकालने की बात कही है। इसके लिए उन्होंने चुनाव आयोग से मंजूरी लेना पड़ेगी, जो मतदान के बाद मिलने में दिक्कत नहीं आएगी। सरकार के कर्मचारियों के लिए यह दीपावली चौदह प्रतिशत डीए के साथ ही एरियर वाली होगी।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.